नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel Ayurved Shiksha में। दोस्तों, आज की इस video में हम बात करने जा रहे हैं Ashwagandha के बारे में। तो यदि आप भारत में रहते हैं तो आपने Ashwagandha नामक जड़ी बूटी का नाम तो ज़रूर ही सुना होगा। इस जड़ी बूटी को अनेक प्रकार के रोगों को दूर करने के लिए प्रयोग किया जाता है और आप विश्वास नहीं करेंगे, लेकिन आयुर्वेद और यूनानी चिकित्सा पद्धतियों में Ashwagandha के अनेक फायदों के विषय में विस्तृत रूप से बताया गया है। डिटेल में इसके बारे में बात की गई है। यह जड़ी बूटी अनेक प्रकार से मानव शरीर को लाभ पहुंचाने के लिए जानी जाती है। Ashwagandha, जिसे भारतीय जिनसेंग के नाम से भी जानते हैं, यह रक्त शर्करा के स्तर को कम करने यानी कि डायबिटीज़ के लेवल को कम करने, कैंसर से लड़ने, तनाव और चिंता को कम करने के लिए और बहुत ही महत्वपूर्ण पुरुषों में जनन क्षमता that is productivity को बढ़ाने की क्षमता भी रखता है। इसके अलावा यह गठिया, अस्थमा, उच्च रक्तचाप यानी हाई बीपी को रोकने में भी मदद करता है। साथ ही Ashwagandha एंटीऑक्सीडेंट की पूर्ति को बढ़ाता है और इम्यून सिस्टम को नियंत्रित करता है। ये बहुत ही अविश्वसनीय है, किंतु इन सब के अलावा Ashwagandha में जीवाणुरोधी और रोगाणुरोधी गुण भी उपस्थित होते हैं। तो कुल मिला के Ashwagandha एक अविश्वसनीय रूप से स्वास्थ्य औषधीय जड़ी बूटी है। तो दोस्तों, आइए इस जड़ी बूटी के अचंभित कर देने वाले गुणों के बारे में आज हम जानेंगे। जिस प्रकार कोई भी वस्तु, उत्पाद या हम मनुष्य भी संपूर्ण नहीं है, उसी तरह से Ashwagandha के भी कुछ नुकसान हैं, तो उनके बारे में भी हम इस video में आपको बताएंगे। तो आइए पहले जानते हैं Ashwagandha के विषय में कुछ महत्वपूर्ण तथ्य। Ashwagandha क्या होता है? दोस्तों, Ashwagandha एक सर्वश्रेष्ठ प्रकार की औषधीय जड़ी बूटी है जिसका उपयोग आयुर्वेदिक और यूनानी चिकित्सा में हजारों वर्षों से किया जा रहा है। यह एक एडेप्टोजेन है जिसका अर्थ होता है हमारे शरीर को तनाव का प्रबंधन करने में मदद करने की क्षमता रखना, यानी कि हमारे शरीर को स्ट्रेस से दूर रखने में ये हेल्प करता है।
यह सोलानेसी परिवार से संबंधित है। सोलानेसी परिवार का मतलब होता है फूलों के पौधों का एक आर्थिक रूप से महत्वपूर्ण परिवार, जिसमें वार्षिक और बारहमासी जड़ी बूटियों से लेकर बेल, लियाना, एपिफाइटिस, झाड़ियाँ और पेड़ शामिल होते हैं। इसे भारतीय जिनसेंग या शीतकालीन चेरी के नाम से भी जानते हैं। एक साइंटिफिक रिसर्च के अनुसार अश्वगंधा में anti inflammatory, anti oxidising, anti stress, नींद आने वाली और ड्रग विड्रॉल गुण होते हैं। इस जड़ी बूटी से बनने वाले कई यौगिकों से गठिया और रूमेटिज्म जैसे बहुत ही प्रॉब्लमेटिक समस्याएँ जो हैं वो उनमें सुधार आ जाता है। यह एक टॉनिक के रूप में भी काम करता है जो कि ऊर्जा बढ़ाता है और समग्र स्वास्थ्य और दीर्घायु प्रदान करता है। आज अश्वगंधा एक अर्क या पाउडर के रूप में व्यावसायिक रूप से भी उपलब्ध है और इसका उपयोग व्यापक रूप से किया जाता है। तो आइए दोस्तों, मैं भी आपको दिखाती हूँ एक ऐसी ही अश्वगंधा की ये बॉक्स। आप चाहें तो इसे ऑर्डर कर सकते हैं, लिंक हम डिस्क्रिप्शन में इसमें ऐड कर देंगे। दोस्तों, इसके बाद हम जानते हैं अश्वगंधा का इतिहास और ये किन स्थानों पे पाया जाता है। अश्वगंधा का इतिहास अनिवार्य रूप से आयुर्वेद के इतिहास से जुड़ा हुआ है, क्योंकि इसे सबसे महत्वपूर्ण आयुर्वेदिक जड़ी बूटियों में से एक माना जाता है। आयुर्वेद एक संस्कृत शब्द है जहां आयुर का अर्थ होता है जीवन और वेद का अर्थ होता है जानना। अश्वगंधा एक सदाबहार झाड़ी है जो भारत, मध्य पूर्व और अफ्रीका में पाई जाती है। अश्वगंधा की सेवन की मात्रा। दोस्तों, अश्वगंधा जो है इसे 400 मिलीग्राम से लेके 2 ग्राम तक एक खुराक में लिया जा सकता है पाउडर के रूप में। आजकल तो ये कैप्सूल के रूप में भी उपलब्ध होने लगा है। आप इसको सप्लीमेंट्स के रूप में भी ग्रहण कर सकते हैं। तो सामान्यतः दिन में 1 से 2 चम्मच या 5 से 6 ग्राम पाउडर लेने की सलाह दी जाती है। परंतु यदि आप किसी विशिष्ट बीमारी के लिए अश्वगंधा का प्रयोग कर रहे हैं या करना चाहते हैं तो आप अपने चिकित्सक से सलाह अवश्य लें।
दोस्तों, अब हम जानेंगे अश्वगंधा के फ़ायदे। इस वीडियो में मैं आपको 12 ऐसे अविश्वसनीय फ़ायदों के बारे में बताने जा रही हूँ जो अश्वगंधा लेने से चमत्कारी रूप से आपको फ़ायदा देंगे। बहुत से आधुनिक अध्ययनों से पता चला है कि अश्वगंधा कई प्रकार के मनुष्य स्वास्थ्य के लिए फ़ायदेमंद है, जिसमें सबसे पहला फ़ायदा है ब्लड शुगर लेवल को नियंत्रित रखना। अश्वगंधा का उपयोग लंबे समय से आयुर्वेदिक चिकित्सा में डायबिटीज़ के उपचार के लिए किया जा रहा है। एक रिसर्च के अनुसार अश्वगंधा की जड़ों और पत्तियों में पाए जाने वाले फ्लेवोनोइड्स का उपयोग डायबिटीज़ को ठीक करने के लिए किया जाता है। इस रिसर्च से यह निष्कर्ष निकल गया कि अश्वगंधा में एंटी डायबिटिक और एंटी हाइपर लिपिडेमिक गुण होते हैं जो ब्लड शुगर के लेवल को काफ़ी कम कर देते हैं। दोस्तों, अब हम जानते हैं अश्वगंधा के फ़ायदों के बारे में। अश्वगंधा का पहला फ़ायदा है ब्लड शुगर लेवल को नियंत्रित रखना। डायबिटीज़ को कम करने के लिए अश्वगंधा का उपयोग किया जा सकता है और काफ़ी लंबे समय से आयुर्वेदिक चिकित्सा में इसका इस्तेमाल होता रहा है। अश्वगंधा का दूसरा फ़ायदा कैंसर से लड़ने में सहायक होना है। अश्वगंधा कोलेस्ट्रॉल के लेवल को भी नियंत्रित करता है और यही है अश्वगंधा का तीसरा फ़ायदा। तनाव यानी टेंशन को दूर करना, स्ट्रेस को दूर करना, यह अश्वगंधा का चौथा फ़ायदा। एंजाइटी लेवल को कम करना या दूर कर देना, यह अश्वगंधा का पांचवा फ़ायदा है। पुरुषों में प्रजनन क्षमता को बढ़ाना, यह अश्वगंधा का छठा फ़ायदा। गठिया रोगों से निजात दिलाना, यह अश्वगंधा का सातवां फ़ायदा है। और उसी के साथ मसल वृद्धि में सहायक होना, यह आठवां फ़ायदा। नौवां फ़ायदा इम्यूनिटी को बढ़ाना और दसवां हृदय स्वास्थ्य के लिए लाभकारी होना। एंटीबैक्टीरियल गुण होना, यह अश्वगंधा का ग्यारहवां फ़ायदा। और आखिरी फ़ायदा, अश्वगंधा ब्रेन फंक्शन में सुधार कर सकता है, जिससे मेमोरी इम्प्रूव होती है। दोस्तों, अश्वगंधा के ये सिर्फ बारह फ़ायदे नहीं हैं, अनगिनत फ़ायदे हैं, जिनमें से बारह हमने आज आपको इस वीडियो में बताए हैं। अश्वगंधा के और भी बहुत सारे गुण हैं जो हम आने वाली वीडियोस में आपके साथ ज़रूर डिस्कस करेंगे। दोस्तों, अश्वगंधा एक बहुत ही लाभकारी जड़ी बूटी है, हम सबको इसको ज़रूर ग्रहण करना चाहिए।
जैसा कि मैंने आपको वीडियो की शुरुआत में बताया था कि अश्वगंधा के फ़ायदे बहुत हैं, बट थोड़े से नुकसान भी हैं। सो सावधानी से अगर अश्वगंधा को ना लिया जाए तो वह लाभ देने की बजाय हानिकारक सिद्ध हो सकता है। पहली चीज़ जो ध्यान रखने की है वो गर्भवती महिलाओं को है। गर्भवती महिलाओं को अश्वगंधा का सेवन नहीं करना चाहिए क्योंकि इसमें गर्भ निरोधक गुण होते हैं। दूसरा ध्यान देने वाला पॉइंट है मेडिकल इंटरैक्शन का जोखिम। यदि आप किसी बीमारी के लिए दवाएं ले रहे हैं तो आप डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें। आपका डॉक्टर आपको सावधानी बरतने की सलाह दे सकता है क्योंकि यह नियमित दवाओं के साथ नुकसानदायक हो सकता है, खासकर उन लोगों के लिए जिनको diabetes, high blood pressure, anxiety, अवसाद, डिप्रेशन, अनिद्रा जैसी बीमारियों से वो पीड़ित हैं। और तीसरा पॉइंट दोस्तों, अश्वगंधा की बहुत अधिक मात्रा में सेवन से हमें बचना चाहिए क्योंकि इसके दुष्प्रभाव हो सकते हैं, जैसे कि दस्त, पेट खराब होना, मतली। तो दोस्तों तो दोस्तों अति हर चीज़ की बुरी होती है, ये हमें हमेशा ध्यान रखना है। तो इसी तरह से अश्वगंधा जो कि एक बहुत लाभकारी जड़ी बूटी है, वह नुकसान भी दे सकती है। दोस्तों उम्मीद है आज की इस वीडियो से आपने बहुत कुछ सीखा होगा अश्वगंधा के बारे में। अश्वगंधा बहुत सारे रूपों में आजकल मिल जाता है, पाउडर के रूप में, टैबलेट्स के रूप में, कैप्सूल्स के रूप में। आप इसको ग्रहण करें, अगर ज़रूरत हो तो डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें। दोस्तों बने रहिए हमारे चैनल के साथ, और भी वीडियोस आएंगी आपके लिए, उसके लिए ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद दोस्तों।